Hello dear students, welcome again to my YouTube channel. Dear students, आज की वीडियो में अपन करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की सप्लीमेंट्री बुक का पहला चैप्टर The third level के Important Questions Answers. तो स्टूडेंट्स, वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Students, The third level chapter को अपन अच्छे से पढ़ चुके हैं और आज की इस वीडियो में अपन कवर करने वाले हैं The third level chapter के छोटे और बड़े जो Important Questions हैं उसको कवर करने वाले हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है वो इस तरह से रहेगा कि what does the third level refers to, कि थर्ड लेवल क्या दर्शाता है, क्या रेफर करता है। तो Important Question है स्टूडेंट्स, सबसे Important Question है इस चैप्टर का कि the third level refers to क्या दर्शाता है, the imaginary subway of the Grand Central Station. कि थर्ड लेवल जो है वो क्या है, काल्पनिक सबवे है, उपमार्ग है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का। That takes passengers, जो कि पैसेंजर्स को कहाँ ले जाता है, गेल्सबर्ग इलिनॉइस ले जाता है। The third level जो है, जो कि स्टेशन के ऊपर है, वो क्या था, medium of escape for Charlie. Charlie के लिए एस्केप का माध्यम था, पलायन का माध्यम था। तो वेरी Important Question है स्टूडेंट्स, इस बुक का सबसे Important Question है ये, तो आप इसको अच्छे से ज़रूर तैयार करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन है, would Charlie ever go back to the ticket counter. क्या चार्ली कभी दोबारा टिकट काउंटर पे गया on the third level, third level के टिकट काउंटर पे टू बाई टिकट्स, क्या खरीदने के लिए, टिकट्स खरीदने के लिए टू गेल्सबर्ग, कहाँ की, गेल्सबर्ग की। तो अपन देखेंगे कि no Charlie would never go back on the third level, ये नई चार्ली है वो वापस थर्ड लेवल पे नहीं गया, because क्योंकि it was an imaginary incident, क्योंकि ये क्या थी, एक काल्पनिक इंसिडेंट थी, घटना थी, और there was not any third level, कोई वहाँ पे थर्ड लेवल नहीं था। ये उसकी फैंटेसी थी, ये उसकी एक, एक कल्पना थी। मॉडर्न जो वर्ल्ड था जो कि वरीज से, टेंशन से, इनसे फुल था और वह इन चीज़ों से फेडअप हो चुका था, तंग आ चुका था। इन सबसे छुटकारा पाने के लिए उन्होंने खुद ने अपने माइंड में इसका इन्वेंशन कर लिया कि थर्ड लेवल है, और रियल में देखा जाए तो कोई थर्ड लेवल नहीं था, वो एक इमेजनरी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the psychiatrist think, उसका जो मनोचिकित्सक जो दोस्त है वो क्या सोचता है, क्या सोचा व्हेन चार्ली टोल्ड हिम, जब चार्ली ने उसे बताया अबाउट किसके बारे में, द थर्ड लेवल के बारे में। यह भी वेरी Important Question है स्टूडेंट्स कि उसका जो मनोचिकित्सक जो दोस्त था जिसका नाम था सेम, उसने क्या सोचा जब चार्ली ने उसको किसके बारे में बताया, थर्ड लेवल के बारे में बताया। तो there were only two levels at the Grand Central Station. Grand Central Station पे केवल कितने लेवल्स थे, केवल दो ही लेवल थे, दो ही फ्लोर थे।
When Charlie told, जब चार्ली ने बताया किसको, द साइकेट्रिस्ट, अपने मनोचिकित्सक दोस्त को, दैट की he had been to the third level, कि वह कहाँ जाके आ चुका है, थर्ड लेवल पे जाके आ चुका है। तो ही बिलीव्ड दैट, तो उसने बिलीव किया कि चार्ली वॉज डे ड्रीमिंग, कि चार्ली क्या कर रहा है, दिन में ख्वाब देख रहा है। और ही वॉज ट्राइंग, और चार्ली है वो कोशिश कर रहा है to escape from the worries, कहाँ किससे बचने की, चिंताओं से बचने की, टेंशन से बचने की या फियर से बचने की, of the present day world, वर्तमान का ये जो संसार है इसमें जो टेंशन, वरीज, फियर ये जो भरा पड़ा है, इससे ये बचने की कोशिश कर रहा है। इसलिए ये ऐसी मनगढ़ंत बातें बता रहा है कि मैं कहाँ जाके आ चुका हूँ, थर्ड लेवल पे जाके आ चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how was Charlie lost, Charlie कैसे खो गया in the Grand Central Station में ऑन टू प्रीवियस ओकेजन, दो पिछले यानी कि अवसर पे। तो Grand Central Station was like a maze, maze के समान था, भूल भुलैया के समान था। चार्ली ऑलवेज लॉस्ट, चार्ली हमेशा खो जाता था, अपना रास्ता है वो खो देता था। ही बम्प्ड, वो लड़खड़ाता रहता था, इनटू न्यू कॉरिडोर्स, नए नए कॉरिडोर पे, गलियार में। Once he got into a tunnel, एक बार चार्ली एक सुरंग में चला गया, अबाउट ए मील लॉन्ग, और वह मील की स्पेलिंग लिख लेना स्टूडेंट्स, यहाँ पे मील लिखा नहीं गया, कि वह एक मील लंबी यानी कि टनल के अंदर चला गया। और came out in the lobby of Roosevelt Hotel, और वह कौन सी लॉबी के अंदर आया, लॉबी ऑफ रूजवेल्ट होटल की लॉबी के अंदर आया। और अनदर ओकेजन पे ही came up an office building, और दूसरी यानी कि अवसर पे वह जो लॉस्ट हो गया था तो वह कहाँ, एक ऑफिस बिल्डिंग के सामने आया। तो इस तरह से दो बार वह गुम हो गया था। नेक्स्ट था कि name some of the old fashion thing, कि कुछ ओल्ड फैशन की थिंग्स का नाम बताइए जो कि कहाँ पे थी, थर्ड लेवल पे थी। जैसे देर वर ब्रेस पिटन्स, वहाँ पीतल का क्या था, पीकदान था जो कि फ्लोर पे पड़ा था, ओपन फ्लेम गैस लाइट्स थी, द इंफॉर्मेशन बूथ था जो कि लकड़ी का बना हुआ था और ओल्ड लुकिंग था। मेन के बहुत सारे बियर्ड्स थे, साइड बर्न्स थे, दाढ़ी थी और बहुत ज़्यादा यानी कि गलमुच्छे बोल देंगे, कलमें थी। और वुमेन जो थी वो ड्रेस पहन रखी थी with leg of mutton sleeves की, यानी कि भेड़ की खाल की, यानी कि आस्तीन वाली, यानी कि उन्होंने ड्रेस पहन रखी थी और हाई बटन शूज़ पहन रखे थे। नेक्स्ट है, अच्छा प्रश्न है ये भी कि why did Charlie flee from the third level, कि चार्ली है वो थर्ड लेवल से क्यों भाग गया। तो चार्ली क्या चाहता था, दो टिकट चाहता था, फॉर कहाँ के लिए, गेल्सबर्ग के लिए। तो ही पेड द फेयर, उसने किराया दिया, but the money was different in those days, लेकिन उनके पास जो पैसे थे वो अलग थे उन दिनों से।
क्लर्क ने सोचा कि Charlie was trying to cheat him, कि चार्ली क्या कर रहा है, उसको धोखा देने की कोशिश कर रहा है। और थ्रेटन टू, और क्लर्क ने उसे धमकाया, टू गेट हिम अरेस्टेड, कि आपको अरेस्ट करवा दिया जाएगा। सो चार्ली वहाँ से फ्लेड हो गया, भाग गया। नेक्स्ट अच्छा प्रश्न है ये भी कि what is a first day cover. First day cover क्या है? तो when new stamps are used issued, कि जब कोई नई स्टैम्प्स इश्यू होती है, जारी होती है, तो स्टैम्प कलेक्टर्स क्या करते हैं, बाय कर लेते हैं उन स्टैम्प्स को एंड यूज़ देम, और उन स्टैम्प का वो यूज़ करते हैं टू मेल करने के लिए, मेल एनवलप्स, एनवलप को मेल करने के लिए, टू देम सेल्वेज, अपने आप को ही, on the very first day of sale, और वो भी बिक्री के पहले दिन। और पोस्ट मार्क क्या कर देता है, वो प्रूव कर देता है उसके ऊपर डेट, उस एनवलप को क्या कहा जाता है, फर्स्ट डे कवर कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन मैं अच्छे से आपको क्लास में कवर करवा चुका हूँ स्टूडेंट्स। नेक्स्ट, सेम कौन था और वाई डू यू थिंक, आप क्यों सोचते हो कि वह एस्केप हो गया गेल्सबर्ग से, किसके लिए, गेल्सबर्ग के लिए। तो सेम चार्ली का साइकेट्रिस्ट फ्रेंड था और he had always believed that, और वह हमेशा बिलीव करता था कि Charlie had been day dreaming, कि चार्ली यानी कि ये दिन में ख्वाब देख रहा है। But he was so infected, लेकिन वह बहुत ज़्यादा इन्फेक्ट हुआ, प्रभावित हुआ by Charlie's account of Galsberg, कि चार्ली ने गेल्सबर्ग की जो स्टोरी बताई उससे बहुत ज़्यादा इन्फेक्ट हुआ। और that he escaped, जिससे वह एस्केप हो गया फ्रॉम किससे, हिज प्रेजेंट डल लाइफ, अपनी यानी जो वर्तमान जो डल लाइफ थी, बोरिंग लाइफ थी, उससे वह एस्केप हो गया। और it was also Charlie's imagination, ये भी चार्ली की क्या थी, इमेजिनेशन थी, कल्पना थी। अब बड़ा प्रश्न है students, do you think that, क्या आप सोचते हो कि थर्ड लेवल क्या था, मीडियम था, माध्यम था एस्केप का, फॉर किसके लिए, चार्ली के लिए। तो the third level was nothing but क्या थी, इन्वेंशन थी of Charlie's own mind, Charlie के खुद के दिमाग की। It was certainly a medium, और ये निश्चित ही माध्यम था एस्केप का फॉर चार्ली के लिए। Life in the modern world, क्योंकि मॉडर्न वर्ल्ड में जो जीवन है वो फुल ऑफ इनसिक्योरिटी, असुरक्षा से, भय से, चिंता और तनाव से भरा हुआ है। Man has to confront, man क्या करता है, इसे कन्फ्रंट करता है, फेस करता है इन देम, इन सारी चीज़ों को ऑल द टाइम्स, सारे दिन। द हार्श रियलिटीज़ ऑफ जो लाइफ है, लाइफ की जो कठोर जो वास्तविकता है, वो मेक लिविंग क्वाइट अनप्लीजेंट, वो एकदम से यानी कि जीवित रहना अनप्लीजेंट बना देता है और इवन अनबियरेबल बना देता है, असहनीय बना देता है। सो चार्ली क्या चाहता है, एस्केप करना चाहता है एक पीसफुल वर्ल्ड में, विशफुल वर्ल्ड में, जो वह चाहता है ऐसे वर्ल्ड में। और चार्ली जो कि पजेस्ट रखता है, अधिकार रखता है एक एस्केपिस्ट टेंडेंसी पे, मतलब वो पलायनवादी प्रवृत्ति का है। और इवन ही स्टैम्प कलेक्शन, यहाँ तक का चार्ली की जो स्टैम्प कलेक्शन थी वो अस्थायी रेफ्यूज थी, शेल्टर थी फ्रॉम रियलिटी से, वास्तविकता से बचने के लिए। और the compulsion of modern life है, और मॉडर्न लाइफ की जो बाध्यता है उस मेड चार्ली, उन्होंने चार्ली को उकसाया एस्केप करने के लिए into a world of fancy, एक फैंसी और रोमांस भरे वर्ल्ड में। और इसलिए वह wander down to the third level, वह घूमता फिरता है, भटकता है थर्ड लेवल पे एट ग्रैंड सेंट्रल के। और ही फाउंड हिमसेल्फ, और उन्होंने अपने आप को पाया into the world of 1894, 1894 के वर्ल्ड में। तो it was a world of romance. 1894 का जो वर्ल्ड था वो रोमांस और पीसफुल इन्वायरमेंट का वर्ल्ड था। तो स्टूडेंट्स इस तरह से अपने ये नौ क्वेश्चंस थे वो पूरे हुए। उम्मीद करता हूँ आपने अच्छे से वीडियो को देख ली होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you very much.